आज हम करेंगे हिंदी की एक्टिविटी कौन सी वियंजन कर से ना तक सीखेंगे देखो हमने फ्लोर के उपर कर से ना तक सारे वियंजन लिखे हुए हैं और आप भी अपने घर के आंगन में ये वाली एक्टिविटी करके इनको अच्छे से याद कर सकते हो अब आप देखोगे कि मैम कैसे करवा रहे हैं मैम बोलेंगे व्यंजन और बच्चा जो है वो उसके उपर जम करके बताएगा कि ये कौन सा व्यंजन है अब मेरे पीछे-पीछे बोलेंगे साथ-साथ में एक्टिविटी को भी घर पे करेंगे ओके नओ लेट्स स्टार्ट को वेरी गोड खो दो धो इन्या वेरी गोड लाइक दिस वे आप सबने भी घर पे ऐसे करने है चाहे अब स्टपू के साथ खेलो चाहे आप दो बच्चे जंप लगा कर अब नेक्स्ट कौन सा व्यंजन है कौन सी लाइन है चरकी तो हम च पे जंप करेंगे च च ज ज ज झ न वेरी बेल डन वेरी गोड लाइन अब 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 अमारे थर्ड लाइन कौन सी है त वाली तो हम त पे जंप करेंगे पहले त त ड ध ध नाइस अब हमारी एक लाइन रहेगी लास्ट वाली वह कौन सी है ता वाली तव में आपको सब को बता है ना जब हमने व्यांजन बोलने है तो उनका ध्यान रखना है हमारी टांग हमारे पैलेट के साथ टच करती है या हमारे लिप्स करते हैं अब हमारा वियंजन त स्टार्ट होने जा रहा है त त त न त न वेरी गूड अब मैं देखो बच्चे को पूछूंगी बीच बीच में से एक दो पूछूंगी और वह बच्चा उसी वियंजन पे सीधा जंप कर लेगा अच्छे बिच्चे अब हमें बताओ कि जर कौन सा है वेरी गूड ओके अब मुझे गह बताओ गह का पी है नाइस वेरी नाइस अब आप मुझे यह बताओ कि ठर का पी लिखा हुआ है आरे मेरी गूड ओके चिल्रेन आप सब ने इसी एक्टिविटी को घर पे करन है